पूस्ट के पास सफेद रंग का ट्रक जा रहा है तब ही होता है एंटी टैंक मिसाइल से हमला इस हमले में ट्रक पूरी तरह जलने लगता है उसमें क्या था ये कोई बताने को तयार नहीं लेकिन बाद में इस्रेल की पोस्ट पर अच्छानक हरकत बढ़ जाती है कुछ लोग भागते हुए नजर आते हैं हेजबुल्ला के स्पिन पॉइंट अटैक ने इस्रेल में बहुत बेचैनी पैदा करती है क्या हेजबुल्ला उत्तरी इस्रेल पर चड़ाई करने बाला है? क्या हेजबुल्ला सिर्फ इस बात का इंतजार कर रहा है कि गाजा में जैसे ही इस्रेल की फॉज मसेगी, वो उत्तरी बॉर्डर पर युद्ध शुरू करतेगा? हेजबुल्ला के हमले का सही वक्त क्या हो सकता है? इसे लेकर नेतन्याखु से लेकर वाइटन दोनों पसोपेश में हैं हेजबुल्ला ने लेपनन इस्रेल पॉर्डर पर कई हमले करके साबिक कर दिया है कि इस्रेल के उत्तरी सीमा अब सुरक्षत नहीं बची है अगर घाजा पर ग्राउंड ओपरेशन शुरू होने के बाद हमास हो थी और हेजबुल्ला ने एक साथ इस्रेल पर हमले किया तो इनको एक साथ रोपना इस्रेल के लिए बहुत बड़ा चैलिंग बन जाएगा और तब अमेरिका की मदद के बेना हालात ऐसे बन सकते हैं कि ये तीनों फोर्स इस्रेल की सेना को रौंद कर आगे बढ़ जाएगा घाजा में हमास के लड़ाखों की ताथाथ 40 से 50 हजार के करीब है उत्तर की तरफ लबनन में मिलीशिया हेजबॉल्ला की ताथा एक लाग से जादा है इनके सामने इस्रेल में आक्टिव और रिजर्व पूर्स मिलाकर छे लाग से जादा सैनिक है ये आंकड़े बताते हैं कि इस्रेल के पास चार गुना दाखत है इस बीच बड़ी रिपोर्ट ये है कि इराक के मिलीशिया हश्ट अल-शाबी ने अमेरिका के सैन्ने अड़ों पर ड्रोन के बाद मिसाईल से हमले शुरू कर दिये है इन हमलों में सबसे खतरनाफ मिसाईल का नाम है अल-अक्षा-1 अल-अक्षा-1 इरान की फते 1-1-0 का ही एक नया वर्जन बताया जा रहा है या कहें कि इरान ने ये मिसाईल इराकी हेजबॉल्ला हश्ट अल-शाबी को सप्लाई की और उसने इसका नाम बदल कर अल-अक्षा-1 कर दिया ये ऐसी मिसाईल है जो हेजबॉल्ला के पास पहले से है ये एक टैक्टिकल मिसाईल है जो छोटा पर्माणो बम भी दाख सकती है प्र slipsू29 है the barbarism is led by an axis of terror the axis of terror is led by Iran that includes Hezbollah, Hamas, Houthis, and their other minions they seek to bring the middle east and the world back to a dark age they seek to torpedo to derail any progress towards peace इसे लिए इस पैलेस्टिक मिसाइल को लेकर अब सबसे बड़ा सवाल पूछा जा रहा है कि क्या हिजगुला के पास टैक्टिकल हमले के लिए पर्माणो भम भी हो सकता है ऐसा पर्माणो भम जिससे कम दाइरे में बड़ी तबाही मचाई जा सके क्या हिजगुला के चीफ हसन नसरला ने ये पर्माणो सीक्रेट अभी तक छुपा कर रखा हुआ है 2006 में अमेरिकी कॉंग्रेस को दी गई एक रिपोर्ट में कहा गया था कि लेबनन के मिलीशिया हिजगुला के उत्तर कोरिया से गहरे संबंद है उत्तर कोरिया हेजगुला को हथियार भी देता रहा है इसमें रॉकेट और मिसाइल से लेकर बम और गोले भी है उत्तर कोरिया के लीटर किम जों उनको हेजगुला का बहुत बड़ा फैन कहा जाता है उत्तर कोरिया ने फिलिस्तीन का भी हमेशा समर्थन किया है और अबदक्शन कोरिया से ऐसे रिपोर्ट आ रही है, कि जो रॉकेट हमास और हेजबुल्ला इस्तेमाल कर रही है, उन पर में दिन उत्तर कोरिया वाले च्छाप लगी हुई है। इनका लॉंचिंग सिस्टम 2014 में ही उत्तर पूर्या से सप्लाई किया गया था ऐसे रॉकेट हमास को भी मिले, हिजबुल्ला को भी दिये गया इसमें 122 मिली मीटर का कात यूशार रॉकेट भी है जिससे हिजबुल्ला ने उत्तरी इसरेल पर हमले तीज किया है सवाल है, हिजबुल्ला और किम योंग उनका याराना डेंजर मार के उपर जा चुका है और क्या इसमें कोई परवानों सीक्रेट भी छुपा हुआ है फिलहा, इसरेल पर एंटी टैंक हमलों ने हिजबुल्ला के इरादों को खतरनाक रूप दे दिया है इसरेल हिजबुल्ला के हत्यारों को लेकर डरा हुआ है, क्योंकि उसने अब तक जो एक्षन दिखाया है उसमें इसरेल की कई बड़ी पोस्ट के चीथरे पोड़ चुके है हिजबुल्ला ने तीन तरह की एंटी टैंक आइड़ेट मिसाइलें इस्तिमाल की ये है कॉर्णेट, इसकी रेंज 5 किलोमीटर तक है ये रूस की मिसाइल है, लेकिन अब इरान इसका दीसी वर्जन देहलाविया तयार कर चुका है और ऐसी बहुत से मिसाइल अब हिजबुल्ला के पास है दूसरी है BGM-71-2, एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल, रेंज है 3.5 किलोमीटर ये अमेरिका में बनी मिसाइल है, लेकिन अब इसके नकर इरान तयार कर रहा है और उसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है तीसरी है 85, कॉंकोर्स, रेंज 4 किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है, और अब इरान में ये तोसान नाम से तयार की जाती है इस्राइल ने सीरिया से खत्रे को देखते हुए गुलान पहाडियों में भी टैंक पहुँचा दिया है ये हिस्सा पहले सीरिया का हिस्सा था, लेकिन 1967 के युद में सीरिया से इस्राइल ने इस हिस्से को अपने कबजे में ले लिया लेपनार, सीरिया और इस्राइल के ट्राइव जंक्शन वाले अलाके में हिजबुल्ला का पूरा कंट्रोल है इस गाल पर वार करनी के लिए उसको जो मिसाइल मिली है वो उसे इरान से सप्लाइब की जाती रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुल्ला के पास बहुत बड़ा जखी रहा है तीनों मिसाइल बहुत देखा रहा है लेकिन आप एक बड़ी मिसाइल का नाम सामने रहा है वो है फते 1-1-0 इस मिसाइल से नितन्याहू कूर डर लग रहा है तो इसकी बहुत बड़ी बज़ा है इरामकी के मिसाइल 300 किलो मीटर तक हमला कर सकती है और ये अपने टार्गेट के 3 मीटर के धायरे में गिरती है एक बेलेस्टिक मिसाइल का इतना सा टीक होना बहुत बड़ी बात है और यही बात इसरेल को परिशान कर रही है फते 1-1-0 की दो और खास बाते हैं जिसकी वज़़े से इसे रोकने में इसरेल को बहुत मुश्किल आ सकती है यह सॉलिड फ्यूल वाली मिसाइल है यह कम बट में लॉंच के लिए तैयार की जा सकती है और यह रोड मुबाइल यानि इसे कहीं से भी लॉंच किया जा सकता है और फिर अपना ठिकाना बदलना बहुत आसान है इस रैंक के लिए इससे भी बड़ा खौफ क्या है वो बहुत ध्यान से समझेगा बाइडन से लेकर नेतनियाहू को भी पता है कि फत्य वन वन जिरो मिसाइल को रोकना बहुत मुश्किल है क्योंकि अमेरिका भी इस मिसाइल को रोकने में पूरी दरब फेड रहा था अमेरिका को हमले की जानकारी तो मिल गई थी इसलिए उसके सैने आसपास अंडरडराउंट हो गए थे तब इरान ने फत्य मिसाइल का ही एप पुराना वर्जन इस्तिमाल किया था और अमेरिका भी इस मिसाइल को रोकने में नाकाम रहे था इरान में ऐसी करें 20 मिसाइल इंडागी थी ये जहां कि वह ऐसे ऐसे गड़े बने और सौ से जादा अमेरिकी सैनिकों को ज़माकों से गहरा सद्मा पहुंचा था देखा जाये तो इस वक पूरे पश्चिम एशिया में युद की चिंगारी पहुंच चुकी है इसराइल से लेकर गाजा तक गाजा से निकली आग लेबनान तक पहुंच चुकी है चिंगारी सीरिया और एरान में भी नज़र आ रही है और अब उत्तर कुरिया से मिले हथियार बड़ा खत्रा बंते दिखाए दे रहे हैं युद अद्र्म बड़ेस्ड़ून अब लेरान टीट चुकी है युद बड़े सोजस्स विले इंप से अ इंपले टल्याम इंपल फिस्ट ए फिस्ट आर से अजल्र ए लेकर फ्यु प्यूर्प लेखन पर्च्स बड़ेस्ट लेट बड़ेस्ट उरेसिन प्राइब इन जब ब्लिंकन इराग पहुंचे तो वो बॉलेट पूलेट पूलेट के लिए उसे रोकना आसान नहीं होगा यही वज़ा है कि अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लेंकन इराग का भी दौरा कर चुके हैं जब ब्लिंकन इराग पहुंचे तो वो बॉलेट पूलेट पूलेट जैकेट पहने हुए थे इराग में ऐसा खत्रा बताता है कि अमेरिका इस वक्त वहां के मिलीशिया हश्ट अलशावी से भी खबराया हुआ है क्योंकि इराग समर्थित इस गुट ने अब इराग और सीरिया दूनों जड़ अमेरिका के अद्टों पर हमले शुरू कर दिये हैं झाल झाल